गुड इवनिंग दोस्तों, सब बहुत अच्छे होंगे, सर्दी का पूरा ध्यान रख रहे होंगे। अपना चैप्टर नंबर आठ साइंस में चलेगा, पेडागोजी का सात चैप्टर अपने कंप्लीट हो चुके हैं, आठवां चैप्टर आपके सामने लेके आया हूं, मूल्यांकन जो मैथ के अंदर ऑलरेडी हो चुका है, मूल्यांकन जो मैथ के अंदर ऑलरेडी हो चुका है, वहां पे यदि आपने पढ़ लिया है तो ये वहां भी सेम ही है, बस साइंस और मैथ बस वो ही डिफरेंट है, बाकी मूल्यांकन तो सभी सेम है, चाहे किसी भी सब्जेक्ट का ले लो, चाहे हिंदी हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे मैथ हो, चाहे साइंस हो, कुछ भी ले लो दोस्तों, मूल्यांकन तो सभी का सेम है। मूल्यांकन में क्या डिफरेंट है? देखो मूल्यांकन का मतलब है बच्चे की जांच करना, और जांच करने के अनेक तरीके हैं। बच्चे की क्वालिटी को पहचानना, बच्चे को निम्न स्तर से उच्च स्तर तक उसको पहुंचाना, उसके अंदर जो कमजोरी है उनको पहचानना और उन कमजोरी को क्या करना, दूर करना, यही तो मूल्यांकन में आते हैं।
ये फर्स्ट वाला। हाँ, इस पर क्लिक।
देखो दोस्तों करते हैं इसे, मूल्यांकन क्या है देखो पढ़ते हैं। मूल्यांकन ही वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा अधिकम परिस्थितियों तथा सीखने के अनुभव के लिए प्रयुक्त की जाने वाली समस्त विधियां और प्रविधियां की उपयोग उपायदेयता की जांच की जाती है कि अपन क्या सिखा रहे हैं, वो कितना सीख रहा है और लास्ट में जो उसका परिणाम क्या आता है। मूल्यांकन शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का एक ऐसा सोपान है जिसमें शिक्षक यह सुनिश्चित करता है कि उसके द्वारा की गई शिक्षण व्यवस्था तथा शिक्षण को आगे बढ़ाने की क्रिया कितनी सफल रही। जैसे बोर्ड की एग्जाम, पूरी साल मेहनत करते बच्चे बच्चे और बोर्ड की एग्जाम होती है, उसमें उनका मूल्यांकन ही तो होता है कि उन्होंने कितनी मेहनत की, कितना अच्छा रिजल्ट आया, ये उसका मूल्यांकन ही तो है। आगे, यह सफलता शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति प्रत्युत्तर का कार्य करती है। इस तरह मापन के आधार पर शिक्षकों एवं शिक्षार्थियों में आवश्यक सुधार लाने के उद्देश्य से मूल्यांकन की प्रक्रिया अपनाई जाती है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें यह देखा जाता है, इसमें यह देखा जाता है कि पूर्व निर्धारित उद्देश्यों की प्राप्ति हुई या नहीं हुई, एवं यदि नहीं हुई तो कितनी सीमा तक। यह एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जिसका शैक्षिक उद्देश्य से घनिष्ठ संबंध है। मूल्यांकन शिक्षक एवं शिक्षार्थी दोनों के लिए पुनर्बलन का कार्य करता है, अध्यापक के लिए भी और बच्चों के लिए भी, दोनों के लिए क्या करता है, पुनर्बलन के लिए कार्य करता है कि पहले में क्या कमी थी, अब उसको कैसे दूर किया जाए और उसको बेहतर कैसे बनाया जाए। इंग्लिश फाउंडेशन कोर्स दोस्तों आप ले सकते हो, ये बहुत अच्छा बैच है, आपकी परीक्षा में ये बहुत काम आने वाले है, इंग्लिश का है, आप इससे लेकर अपनी परीक्षा को और भी बेहतर बना सकते हो।
मूल्यांकन तकनीक का विवरण। मूल्यांकन तकनीक के कुछ प्रमुख विवरण है। पहला, मौखिक परीक्षा, जिसमें कॉपी पेन की आवश्यकता ही नहीं होती। विद्यार्थियों के ज्ञान का परीक्षण करने के लिए प्रारंभिक कक्षा में मौखिक परीक्षा का होना आवश्यक है। उच्च कक्षाओं में भी मौखिक परीक्षाएं होती हैं। मौखिक परीक्षा ओरल टेस्ट के द्वारा विद्यार्थियों को क्रियाशीलता तथा अभिव्यक्ति की तुरंत जांच की जा सकती है कि उसको कितना समझ में आ रहा है, उसकी कितनी योग्यता है, वो कितनी क्वालिटी पे चल रहा है, उसमें क्या-क्या कमजोरी है, सबकी यहाँ पे जांच की जा सकती है। मौखिक परीक्षा में ज्ञानात्मक व्यवहारात्मक क्षेत्रों से संबंधित उपलब्धियों के अतिरिक्त भावात्मक पक्ष में संबंधित बातें जैसे विज्ञान शिक्षण के प्रति रुचि, आदतें, व्यक्तिगत एवं व्यवहार में आने वाली व्यवहारगत परिवर्तन का अध्ययन उपयोगी सिद्धांत उपयोगी सिद्ध होता है। आगे देखिए दोस्तों, प्रयोगात्मक परीक्षा। प्रयोगों के आधार पर विद्यार्थी को कुशलता की जांच की जाती है। इसी परीक्षा में विद्यार्थियों के द्वारा किए जाने वाले प्रयोगात्मक एवं क्रियात्मक कार्यों के आधार पर उनकी इस क्षेत्र में संबंधित एवं व्यवहारगत गुणों की जांच होती है। विद्यार्थी में विभिन्न कुशलताओं का सही मूल्यांकन एकमात्र क्या है दोस्तों, प्रयोगात्मक विधि द्वारा ही, उनको परीक्षा के द्वारा ही उसको क्या किया जा सकता है, इसको जांचा जा सकता है। कांस्टेबल टेस्ट सीरीज दोस्तों, हमारी UMMEED CLASSES के ऐप पे ये टेस्ट सीरीज आ गई है। आप इस टेस्ट सीरीज को जल्दी से जल्दी ज्वाइन कीजिए, ज्यादा से ज्यादा बच्चों को बताइए, आपके सहपाठी होंगे, आपके जो फ्रेंड सर्कल है उसमें भी इस टेस्ट सीरीज की चर्चा कीजिए। और ये टेस्ट सीरीज सभी कर भला तो सबका भला, सबका भला करोगे तो अपना आप ऑटोमेटिक भला हो जाएगा। तो इस भावनाओं को ध्यान रखते हुए आप इस टेस्ट सीरीज को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे, ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में बताएंगे। लिखित परीक्षा एग्जाम होती है। शिक्षा में परीक्षाओं से संबंधित कार्य लिखित परीक्षाओं के माध्यम से ही संपन्न किया जाता है या किया जाते हैं। अभी देखो दोस्तों, बोर्ड के एग्जाम है, बोर्ड के एग्जाम में क्या होते हैं, लिखित परीक्षा होती है, उसी के आधार पर उसकी परसेंटेज बनती है। लिखित परीक्षा रिटन एग्जाम का उपयोग शिक्षा के प्रत्येक स्तर पर किया जाता है। विद्यार्थियों से पूछे जाने वाले सवाल प्रश्न पत्र के माध्यम से दिए जाते हैं, जिनका उत्तर लिखित रूप से लिया जाता है। जैसे आज आरएस मेंस से एग्जाम होते हैं, यूपीएससी मेंस से एग्जाम होते हैं, उसमें भी तो क्या होता है दोस्तों, लिखित में ही दिया जाता है, एक लाइन में क्वेश्चन दे दिया जाता है और लिमिटेड शब्द दिए जाता है कि इतने शब्दों में उसका क्या देना है, आपको आंसर देना है, और वो भी बेहतर तरीके से बेस्ट से बेस्ट कैसे दे सकते हो। उत्तर पुस्तिका में देना होता है। विज्ञान शिक्षण के मूल्यांकन में प्रमुख लिखित परीक्षाओं के जिस प्रकार से प्रश्नों की रचना प्रश्न पत्र में होती है। आगे दोस्तों, निबंधात्मक प्रश्न निंदात्मक प्रश्नों की संख्या अन्य प्रश्नों की अपेक्षा कम होती है क्योंकि वो बड़े होते हैं, बहुत ज्यादा शब्द में उसका क्या देना पड़ता है, आंसर देना पड़ता है। परीक्षार्थियों को प्रश्न संबंधी तथ्यों को अपनी इच्छा से संगठित तथा प्रकाशित करने की स्वतंत्रता होती है। ऐसा नहीं कि भाई कोई प्रतिबंध में बंद होते हैं कि ऐसा ही लिखना है, वो अपनी जो इच्छा, अपने को उनको जो विद्यार्थी को बेस्ट लगता है, जो सही लगता है, जो उचित लगता है, उसके अकॉर्डिंग वो उसका क्या दे सकता है, आंसर दे सकता है। निंदात्मक प्रश्न के द्वारा विभिन्न कौशल तथा अन्य मानसिक परीक्षाओं का क्या किया जाता है, मापन होता है। अन्य जैसे दोस्तों वो उसने पूरी साल में क्या पढ़ाई की, उसको लिखित परीक्षा के द्वारा क्या किया जाता है, जांचा जाता है कि इसने कितना बेहतर समझा है, कितना अच्छा समझा है, इनके भविष्य में ये कितने काम आने वाला है, ये किस लेवल पे है, उसकी जांच की जाती है, मूल्यांकन किया जाता है। टेस्ट सीरीज जूनियर अकाउंटेंट की टेस्ट सीरीज हमारी UMMEED CLASSES के ऐप पे आ गई है दोस्तों। आप इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हो, बहुत अच्छा अपनी परीक्षा में रिजल्ट ले सकते हो, बहुत फायदेमंद होने वाली है। क्योंकि देखो परीक्षा से पहले परीक्षा, ये भी परीक्षा के पैटर्न के आधार पे ही ये टेस्ट सीरीज बनाई गई है दोस्तों। जो आपको जैसे परीक्षा में क्वेश्चन आते हैं उनके जैसे हुबहू नहीं मिलते, उनके जैसे, यानी आपकी परीक्षा में समय का बाउंडेशन जो दो घंटे का होता है, तीन घंटे का होता है, उसको देखते हुए बनाए गए कि आप इस टेस्ट सीरीज को उतने कितने समय में कर पा रहे हो, तो आप उसको दस बारह टेस्ट सीरीज है, आप इनको करोगे तो आपको जो दो घंटे में पेपर होने वाला वो दस मिनट पहले आपका पेपर पूरा हो जाएगा जी, क्योंकि कई क्वेश्चन छूट जाते हैं दोस्तों टाइम की वजह से। तो आपको ये टेस्ट सीरीज ज्वाइन करके आप अपने सारा मूल्यांकन कर सकते हो, आप भी मूल्यांकन कर सकते हो, आप भी अपना मूल्यांकन कर सकते हो। लघु उत्तरीय प्रश्न जो चार से पांच लाइन में होते हैं, लिखित परीक्षा में संक्षिप्त और बिंदुवार प्रश्न के उत्तर दर्शाने के लिए हम शब्द सीमा तय करनी होती है तथा सौ या दो सौ शब्द या कुछ निश्चित शब्दों तक ही उत्तर देना होता है। अति लघुरात्मक प्रश्न जिसमें एक शब्द होता है, लघुरात्मक प्रश्न जिसमें तीन से चार पांच लाइन होती है, और निम्नात्मक प्रश्न जिसमें एक पेज के लगभग होता है। वस्तुनिष्ठ प्रश्न जिसमें एबीसीडी होते हैं दोस्तों, वस्तुनिष्ठ में ओनली एबीसीडी आपको चार ऑप्शन दे देते हैं, कोई भी प्रश्न हो उसके चार ऑप्शन दे दिए, चार ऑप्शन में से आपको एक ऑप्शन क्या करना पड़ता है, करेक्ट करना पड़ता है। जैसे अभी बोर्ड एग्जाम में सभी टेंथ और ट्वेल्थ एट्थ की सभी बोर्ड एग्जाम में दस से बारह क्वेश्चन वस्तुनिष्ठ तो आते हैं, एबीसीडी में तो आते हैं, आपको देख के उनको क्या करना पड़ता है, करेक्ट ऐसे टिक लगाना पड़ता है और आपको उनको आंसर बताना पड़ता है। पशु परिचर, पशु को चराते हुए आपको इसकी टेस्ट सीरीज सॉल्यूशन करवाई जाएगी। दोस्तों इसमें बाकायदा प्रैक्टिकल किया गया हमारा, मैं बाकायदा दस से पंद्रह पशु को लेके जा रहा हूं, उनको पशु को चरा रहा हूं, गवर्नमेंट अथॉरिटी है, उन पशु को जैसे गवर्नमेंट गौशाला होती है उन गौशाला में मैं भी उन पशु को चरा रहा हूं और मेरा बाकायदा उसमें कैसे चराऊंगा मैं मेरा प्रैक्टिकल आपको दिखाऊंगा। तो आप इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करके आप प्रैक्टिकल देख सकते हैं कि पशु परिचर में लगने के बाद में क्या क्या करना पड़ता है।
मुक्त अंत प्रश्न, इस प्रकार के प्रश्न को बनाते समय उनमें उत्तर की कोई हिंट या विकल्प नहीं होता दिए जाते। इन प्रश्नों के सीधे स्वरूप में पूछा जाता है तथा विद्यार्थी से उम्मीद की जाती है कि पूछे के विषय में अधिक से अधिक जानकारी दे। इनमें कोई हिंट नहीं आता। जैसे वस्तुनिष्ठ में तो चार दे दिया जाता है और में भी आपको ऑप्शन दे दिया जाता है, जैसे मैथ है पाई का मान बाईस बटे सात दे दिया, लेकिन इनमें कोई हिंट नहीं, वो अपने हिसाब से क्या दे रहा है उत्तर, बच्चे की अंतर, अंदर से क्या फीलिंग आ रही है, अंदर से उसने क्या सोच रखा है, उसके आधार पर इसका आंसर देना पड़ता है। साक्षात्कार यानी इंटरव्यू, एग्जाम सब कुछ फाइनल होने के बाद इंटरव्यू होता है, मौखिक होता है दोस्तों। ये भी इंटरव्यू भी कैसा होता है, मौखिक होता है, इसमें पेन कॉपी कोई आवश्यकता नहीं होती। सामने चार पांच पैनल शीर्ष अधिकारी बैठे रहते हैं उच्च स्तर वाले, उनके सामने अपने को देना पड़ता है, अपनी वहां पे योग्यता को बताना पड़ता है, अपने एक एक क्वालिटी को बताना पड़ता है। वो कोई भी क्वेश्चन कर लेते हैं उसका आंसर देना पड़ता है, और वो भी बहुत सरल स्वभाव में, अपना एटीट्यूड भी वहां देखा जाता है। ऐसा नहीं कि आप पढ़ाई में इंटेलिजेंट हो और चलने फिरने का तरीका नहीं है, बोलने का तरीका नहीं है, तो आप वहां इंटरव्यू में सक्सेसफुल नहीं होंगे। आपको हर पहलू को जाना जाता है, वहां पे आपके हर पहलू को पहचाना जाता है कि बैठ कैसे रहा है, आंसर कैसे दे रहा है, बोलने का तरीका क्या है, आने का तरीका क्या है, इसका पहनावा क्या है, बाल कितने बड़े कर रखे हैं, सारी चीजों को वो इंटरव्यू वाले पहचान लेते हैं और वो अनुभव करते हैं कि हाँ ये सही है तो सही है, ये गलत है तो गलत है। दोस्तों एक आईएएस होता है, एक यूपीएससी होता है। यूपीएससी में जब आईएएस का इंटरव्यू होता है तो दोस्तों एक जिले का मालिक होता है, डीएम होता है वो। तो डीएम जब उसके सामने इंटरव्यू लेने के लिए बैठते हैं तो वो एक एक पहलू को देखते हैं, पूरे जिले का मालिक बना रहे हैं उसको। वहां कितनी जनसंख्या होती है अपने एक जिले में, पंद्रह से बीस लाख मान के चलो, पंद्रह से बीस लाख लोगों को उसको हैंडल करना रहता है, सब लोगों की भावनाओं की कदर करनी रहती है और पूरा उसको समझना रहता है, पूरा उसको संतुलन में रखना पड़ता है। देखो उसकी यदि क्वालिटी नहीं जांच सकते तो वो क्या जनता को करेगा, तो पहले उसकी क्वालिटी जांची जाती है, इसीलिए तो उसका क्या लिया जाता है, इंटरव्यू लिया जाता है। ये राजस्थान पुलिस सब इंस्पेक्टर की टेस्ट सीरीज आ चुकी है दोस्तों। संपूर्ण हिंदी व्याकरण दो सौ नंबर के आते हैं, पहला पेपर इसी का होता है। आप इसको लेकर आप अपनी तैयारी को क्या कर सकते हो, बेहतर बना सकते हो। निरीक्षण या अवलोकन, अवलोकन या निरीक्षण का प्रयोग विज्ञान की सरलता में से होता है। जब विद्यार्थी अपने पठन पाठन की व्यस्त होते हैं तो उसकी व्यवहार कुशलताओं का निरीक्षण अवलोकन सभी कक्षाओं में क्या होता है दोस्तों, किया जाता है। सतत और व्यापक मूल्यांकन क्या है? सतत और व्यापक मूल्यांकन सीसी का अर्थ है छात्रों के विद्यालय पर आधारित मूल्यांकन की प्रणाली से है, जिसमें छात्रों के विकास के सभी पक्ष शामिल है। सभी पक्ष उसमें क्या है दोस्तों, शामिल है। यह ब-, एक बच्चे की विकास प्रक्रिया है जिसमें दोहरे उद्देश्यों पर बल दिया जाता है। दोहरे उद्देश्य पर क्या दिया गया है, यहाँ पे बल दिया गया।
यहाँ निरंतरता का अर्थ इस पर बल देना चाहिए है कि छात्रों की वृद्धि और विकास के अभिज्ञात पक्षों का मूल्यांकन एक बार के कार्यक्रम के बजाय एक निरंतर प्रक्रिया है, जिसे संपूर्ण अध्यापन अधिगम प्रक्रिया से निर्मित किया गया है और यह शैक्षिक सत्रों को पूरा अवधि में फैली हुई है। इसका अर्थ है कि मूल्यांकन की नियमितता, अधिगम अंतरालों का निदान, सुधारात्मक उपायों का उपयोग स्वयं मूल्यांकन के अध्यापक और छात्रों के साक्ष्य का फीडबैक अर्थात प्रतिपुष्टि है। उनका साक्ष्य होते हैं जो उनके पास जो लास्ट में बचते हैं, उनका क्या है, एक प्रतिपुष्टि है ये। हाँ भाई, उसने कितना किया, कितना नहीं किया, ये कौन से निष्कर्ष पे जाके पहुंचा है। दूसरा पद व्यापक का अर्थ है शैक्षिक और सह शैक्षिक पक्षों को शामिल करते हुए छात्र को वृद्धि और विकास को परखने की योजना है। ये क्या है दोस्तों, जो छात्र होते हैं, जो विद्यार्थी होते हैं, उनकी वृद्धि और विकास को क्या है, एक परखने का साधन होता है। कौन? व्यापक का अर्थ। व्यापक ये बहुत बड़ा होता है दोस्तों। इसमें विद्यार्थी को ये परखा जाता है कि कौन से स्तर तक पहुंचा, इसमें पहले से अब सुधार है नहीं, पहले से ज्यादा क्वालिटी अच्छी हुई नहीं, इसको पढ़ाई में कितना मन लग रहा है, पहले से ज्यादा अनुशासन में हुआ नहीं, पहले अनुशासनहीनता था, अब अनुशासन में आया नहीं। इन सारे पहलुओं को क्या किया जाता है, वहां पे देखा जाता है। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के उद्देश्य बोधात्मक, मनोप्रेरक और भावात्मक कौशलों के विकास में सहायता करता है। सीखने की प्रक्रिया पर बल देना और याद रखने पर बल नहीं देना। मूल्यांकन को अध्यापन अधिगम प्रक्रिया का अविभाज्य हिस्सा बनाना, ये इसके क्या है दोस्तों उद्देश्य है। अब किस बात का मूल्यांकन किया जाना चाहिए, ये बात भी समझना जरूरी है दोस्तों, इसके बिना तो सारी कहानी अधूरी है। तो देखो, बच्चे की शिक्षा प्राप्ति एक पूरा चित्र प्राप्त करने के लिए मूल्यांकन का ध्यान इस बात पर केंद्रित होना चाहिए कि निम्नलिखित बातों के लिए शिक्षार्थी को कितनी योग्यता होनी चाहिए। देखो दोस्तों, पढ़ाना ही एक मूल्यांकन नहीं है, बच्चे को पढ़ाना ही एक मूल्यांकन नहीं है। देखो, बच्चे के सर्वांगीण विकास करना ही एक मूल्यांकन है। सर्वांगीण विकास का मतलब हो गया सभी पहलुओं को विकास करना, सभी पहलुओं का विकास करना। देखो, उसके व्यवहार में भी होना चाहिए, उसके बोलने चालने में होना चाहिए, उसके बैठने में होना चाहिए, उसके पढ़ाई में भी होना चाहिए, और हर चीज में क्या होना चाहिए, पहले से बेहतर इंप्रूवमेंट होना चाहिए। तो ये क्या अपने बेस्ट है, वरना बेस्ट नहीं है। मूल्यांकन का मतलब मैं सर्वांगीण विकास से लेता हूं, हर पहलू में, समाज में कैसे जा रहा है, विद्यालय में क्या स्वभाव है, उसका कैसा व्यवहार है, और लोगों के साथ कैसे व्यवहार करता है। पढ़ाई में तो सभी इंटेलिजेंट है, लेकिन सभी का विकास होना चाहिए।
एक स्वस्थ और उत्पादक जीवन का अर्थ समझना और वैसा जीवन बिताना। समय समय पर बच्चे के ज्ञान, आचरण और प्रकृति में होने वाले परिवर्तनों को मॉनिटर करना। मैंने बता दिया ना अभी, ये बात एक ही लाइन में समझा दी नहीं। सर्वांगीण विकास हर चीज में, उसके व्यवहार में भी, बोलचाल में भी, सभी में उसका क्या होना चाहिए, इंप्रूवमेंट होना चाहिए और सभी का क्या रखना चाहिए, ध्यान रखना चाहिए। यही बात दे रखी है दोस्तों यहाँ पे। अब उपलब्धि का मूल्यांकन, अगला टॉपिक है उपलब्धि का मूल्यांकन। उपलब्धि का मूल्यांकन, छात्र की उपलब्धि का मूल्यांकन सतत एवं व्यापक रूप से होते रहना चाहिए। इसके लिए कई विधियों को अपनाया जाना, किंतु ग्रेडिंग पद्धति का प्रयोग इस कार्य हेतु बेहतर होता है। ग्रेडिंग देना, ए, ए प्लस देना, बी देना, सी देना, डी देना और एफ देना, उसकी क्वालिटी के आधार पर उसको क्या देना, ग्रेडिंग करना, उसको बेहतर प्रदर्शित करना। विभिन्न क्षेत्रों में विद्यार्थी की उपलब्धियों की रिपोर्ट तैयार करते समय समय ज्ञान को अप्रत्यक्ष ग्रेडिंग के पांच बिंदुओं का प्रयोग किया जा सकता है। बच्चे का ग्रेड उपलब्धि कार्ड में दर्शाया जाना चाहिए, जो प्रतिशतता की उपयुक्त श्रेणी में व्यवहार की सूचक के अनुसार प्रतिशतता पर आधारित हो, जैसे सीबीएसई में हो रहा है दोस्तों। सीबीएसई में ग्रेडिंग सिस्टम है, बी आया, सी आया, डी आया, ए आया या ए प्लस आया, वो ग्रेडिंग सिस्टम अनिवार्य होना चाहिए। इसके अतिरिक्त शैक्षिक और शिक्षा के जुड़े क्षेत्रों और बच्चों की उपलब्धि के स्तर को संबंध में कुछ टिप्पणियां दर्ज की जा सकती हैं। ये टिप्पणियां शिक्षण के क्षेत्र में प्रयास करने के लिए माता-पिता और बच्चों के लिए सहायक होती है। जैसे पेरेंट्स मीटिंग होती है, पेरेंट्स मीटिंग में क्या किया जाता है दोस्तों, जो विद्यालय पढ़ाया और उसने जो रिजल्ट प्राप्त किया, जो एग्जाम लेने के बाद में जो पीटीएम होती है, पेरेंट्स टीचर मीटिंग होती है, उसमें क्या किया जाता है, जो बच्चे की क्वालिटी है वो बच्चे अपने पेरेंट्स तक, तो वो स्टाफ क्या करता है, पेरेंट्स तक उसको पहुंचाता है। देखो आपका बच्चा इस स्तर पे है, इसने इतनी तैयारी करी है, पहले ये इस स्तर पे था, अब यहाँ तक पहुंचा है, देखो पहले इसमें ये गलतियां थी, अब ये उस गलती को क्या कर रहा है, सुधार कर रहा है। अब पेरेंट्स भी उनकी क्या कर सकता है, उनकी टिप्पणियां कर सकता है, देखो ये घर पे जाके पढ़ाई नहीं करता, ये ये नहीं करता, ये वो नहीं करता, ये नहीं करता। फिर टीचर्स क्या करता है, उन टिप्पणियों को सुनता है ध्यान से, और वो टिप्पणियां फिर उस बच्चे की एक्टिविटी पे देखता है कि हकीकत में उसके पेरेंट्स सही बोल रहे हैं, गलत बोल रहे हैं, ये उस नेचर पे जा रहे हैं, नहीं जा रहे, ये गलत कर रहा है, नहीं गलत करता है या सही करता है। फिर धीरे धीरे उसको लगता है कि हाँ इसमें इसको सुधारना जरूरी है, इसको सुधार करना चाहिए। तो टीचर्स क्या करता है, उस बच्चे को बहुत प्यार से, सरल स्वभाव से उसको समझाता है कि ऐसा करोगे तो ऐसा होगा, आपका ये नुकसान हो सकता है, आपका भविष्य खतरे में जा सकता है, आपके ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। फिर बच्चा क्या करता है, उनको, अम, अपने ग्रहण करता है कि हाँ टीचर सही बोल रहे हैं, हाँ इसमें मेरा ही तो क्या है फायदा है। तो फिर वो धीरे धीरे जो उसमें गलत आदतें थी उनका क्या करता है, वो छोड़ देता है और अपने रास्ते पर आ जाता है। फिर नेक्स्ट पीटीएम होती है, नेक्स्ट पीटीएम में आते हैं तो पेरेंट्स आके बोलते हैं हाँ पहले से इसमें सुधार है, पहले से इसमें क्या है दोस्तों, सुधार है। फिर वो टीचर बोलते हैं हाँ इसने मेरी बात मानी। ये एक चक्कर चलता रहता है पेरेंट टीचर मीटिंग का, जिसमें पेरेंट्स भी उस बच्चे के बारे में टिप्पणी करते हैं और टीचर्स भी उस बच्चे के बारे में पेरेंट्स को टिप्पणी करते हैं। दोनों मिला के उन टिप्पणियों को क्या करते हैं, दूर करने की कोशिश करते हैं और उस बच्चे में जो गलतियां उनको क्या करते हैं, सुधारने की कोशिश करते हैं। प्राथमिक स्तर एक से लेकर पांच तक पर मूल्यांकन। प्राथमिक शिक्षा की पूरी अवधि में किसी भी तरह की औपचारिक सावधि जांच परीक्षा नहीं होनी चाहिए। ऐसा नहीं दोस्तों, उसको ऐसे नहीं लगातार परीक्षा परीक्षा लो, उसको बेसिक समझाना चाहिए, उसको बहुत प्यार से समझाना चाहिए। साथ ही अंक या ग्रेड देने, पास या फेल करने की किसी भी तरह की पहल कदमी नहीं होनी चाहिए। इसलिए इस स्तर पर बच्चों को अगले कक्षा में जाने से नहीं रोका जाना चाहिए। इस स्तर पर मेरिट कायम करने के अनिवार्यता बच से बचना चाहिए। ऐसा नहीं कि भाई मेरिट के आधार पर उनको अगली कक्षा में प्रमोशन किया जाएगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। जब भी तो गवर्नमेंट ने अपने बोल रखा है आठवीं क्लास तक किसी बच्चे को फेल नहीं कर सकते, आठवीं क्लास तक किसी बच्चे को फेल नहीं कर सकते। कक्षा शिक्षक के लगातार मूल्यांकन करते रहना चाहिए, वह भी दिए गए दिशा निर्देशों के अनुसार ही, अर्थात बच्चे के व्यक्तिगत व्यक्तित्व के विविध पक्षों को जानने के लिए ये मूल्यांकन होना चाहिए। उनके अनेक प्रकार की जो उसमें कमी है, छोटा बच्चा है दोस्तों, उसमें काफी सारी कमी आती है, उन कमी को जानने के लिए क्या करना चाहिए, मूल्यांकन करना चाहिए। आगे देखिए, उच्च प्राथमिक स्तर पर मूल्यांकन जो सिक्स क्लास से लेकर एट्थ क्लास तक होती है उनको कैसा होना चाहिए। इससे स्तर पर सतत व सावधि मूल्यांकन, यूनिट टेस्ट, जैसे पहला टेस्ट हो गया, दूसरा टेस्ट हो गया, तीसरा टेस्ट हो गया, अर्धवार्षिक एग्जाम होगी, वार्षिक एग्जाम होगी, उनको यूनिट में बांट देना चाहिए। जैसे मान लो एक पूरी बुक्स है, किसी बुक्स में पंद्रह चैप्टर है, तो पहले टेस्ट में बोलते हैं दो चैप्टर आएंगे, दूसरे टेस्ट में बोलते हैं पांच चैप्टर आएंगे, अर्धवार्षिक आपका सत्तर परसेंट कोर्स आएगा, फिर तीसरा टेस्ट होता है आपका नब्बे परसेंट कोर्स आएगा और वार्षिक में पूरा कोर्स आएगा। ऐसे थोड़े थोड़े भागों में क्या कर देना चाहिए, बांट देना चाहिए। कौन सी क्लास तक, सिक्स से लेकर एट्थ तक की बात कर रहा हूं, सिक्स से लेकर एट्थ तक की बात कर रहा हूं। टर्म की समाप्ति पर होना चाहिए। वार्षिक परीक्षाओं को ज्यादा अहमियत देने की जरूरत तो नहीं है। साथ ही उच्च प्राथमिक स्तर पर मूल्यांकन पूर्णतः आंतरिक होना चाहिए, बोर्ड परीक्षाएं नहीं होनी चाहिए, प्रत्यक्ष ग्रेडिंग व्यवस्था को अपनाया जाना चाहिए। रिपोर्ट कार्ड पर मूल्यांकन के विभिन्न अवयवों को प्राप्त ग्रेड उल्लेखित होना चाहिए। जब भी तो दोस्तों नई शिक्षा नीति अभी आई है उनतीस जुलाई दो हज़ार बीस को जो नई शिक्षा नीति लागू हुई है, कस्तूरी रंगन जी साहब ने जो अध्यक्षता में जो मसौदा पेश किया है उसमें यही तो किया गया है कि उसको बातें नहीं कर सकते, आप उसको बातें नहीं कर सकते। कुछ तो बोर्ड के एग्जाम को उसमें दे रखा है दोस्तों, बोर्ड एग्जाम ही खत्म, एक ही बोर्ड एग्जाम रखने की सोच रहे हैं और बोर्ड एग्जाम भी साल में दो बार करने की सोच रहे हैं कि, और दोनों में बैठना जरूरी नहीं है, आप किसी भी एक में बैठ के अपनी वहां से पास से हो सकते हैं। क्योंकि दोस्तों इससे वो बच्चा क्या आ जाता है, डिप्रेशन में आ जाता है और वो सोचता है कि मेरा क्या होगा। और दोस्तों ये टेस्ट लेना बहुत अच्छी बात है, यूनिट बांटना बच्चों को बेहतर बनाने के लिए एक बहुत अच्छा साधन है। यदि आप बच्चे को टेस्ट नहीं लोगे, आप एक ही सोच लेंगे मैं तो वार्षिक एग्जाम लूंगा, तो बच्चे को जो पढ़ाओगे ना तो पहले का क्या होता जाएगा वो याद ही नहीं करेगा, भूल जाएगा। तो मेन एग्जाम में उसकी परसेंटेज कम बनेगी तो वो डिप्रेशन में आ जाएगा और गलत कदम उठाने के लिए मजबूर हो जाता है। तो मैं तो ये चाहता हूं कि और भी टेस्ट बांट दो, हर चैप्टर वाइज टेस्ट होना चाहिए, जिससे बच्चा वहीं याद कर लेता है और जब वो मेन एग्जाम में जाएगा तो वो सोचता है कि मैंने ये याद वहां पे किया था और ये ऐसा था, तो वो आसानी से उसका उत्तर दे सकता है और अच्छी से अच्छी क्या बना सकता है, परसेंटेज बना सकता है। ये सावधि जांच से लिखित व प्रयोग आधारित दोनों तरह की जांच परीक्षाएं ली जानी चाहिए, जिनका प्रश्न पत्र बढ़ाने पढ़ाने वाले शिक्षक ही तैयार करे। देखो दोस्तों, मैं पढ़ाता हूं, मान लो मैं गणित पढ़ा रहा हूं, तो उन बच्चों का प्रश्न पत्र मैं ही तैयार करूं। मेरे को पता है कि इन बच्चों का स्तर क्या है, इन बच्चों को कितना समझ में आ रहा है, इनको कैसे क्वेश्चन आने चाहिए और मेरे को कैसे क्वेश्चन देने चाहिए, जिससे बच्चा इनको आसानी से कर सकता है और वो उत्साहित भी हो सकता है। वो सोचे हाँ मैंने बहुत अच्छा किया है। इससे दोस्तों क्या आता है कि उनमें आगे प्रसन्नता आएगी, वो सोचे कि मैंने अच्छा किया है, तो दोस्तों आगे के एग्जाम जो भी होगी उनमें वो बेहतर करने की कोशिश करेगा, बहुत अच्छा करने की कोशिश करेगा। तो जो क्लास टीचर है वो उनको पेपर बनाए, वो क्योंकि क्लास टीचर को सब पता रहता है कि वो क्लास में रेगुलर क्लास है, उसको पता है कि कौन से बच्चे का क्या स्तर है, पूरी क्लास का क्या स्तर है, इनका पेपर किस लेवल का होना चाहिए, कैसे क्वेश्चन होने चाहिए, कितने टाइम का होना चाहिए और इनका आंसर ये कैसे दे रहे हैं। इससे क्या हुआ कि उसी लेवल पर बनाएगा तो सभी बच्चों के अच्छे नंबर आएंगे तो वो उत्साहित होंगे, उत्साहित होंगे तो पहले से बेहतर करने की कोशिश करेंगे, पहले से अच्छा करने की कोशिश करेंगे, जिससे धीरे-धीरे उनमें क्या आएगा, इंप्रूवमेंट आएगा, धीरे-धीरे उनमें क्या आएगा, निखार आएगा। माध्यमिक स्तर नाइन्थ टेंथ क्लास दोस्तों, इस स्तर पर सैद्धांतिक अवधारणाओं को जानने, उनकी सत्यता की जांच करने के लिए प्रयोग, खासकर मात्रात्मक मापन, इस स्तर पर पाठ्यचर्या का अहम हिस्सा होना चाहिए। इस स्तर पर जो तकनीकी, अ, मॉड्यूलस हैं परिचित कराए जाएं, उन्हें पूर्व स्तर के मॉड्यूलस का डिजाइन स्किल कार्यशाला के माध्यम से उनको कार्यान्वित करके देखना और संभव हो तो उसमें उनकी मात्रात्मक और गुणात्मक क्षमता की जांच शामिल की जा सकती है। उनको परखने के लिए मात्रात्मक और गुणात्मक क्या कर सकते हैं, उनमें उपयोग कर सकते हैं, प्रयोग कर सकते हैं।
आगे देखिए दोस्तों, सह पाठ्यचार, पाठ्यचर्यात्मक कार्यकलापों में भागीदारी को महत्वपूर्ण और एक समान अनिवार्यता मिलनी चाहिए। इसके तहत स्थानीय स्तर के मुद्दों पर परियोजना कार्य शिक्षकों से परामर्श लेकर ली जा सकते हैं। इनका उनका विज्ञान और प्रौद्योगिकी के माध्यम से समाधान ढूंढना शामिल होगा। देखो तो सह पाठ्यचर्या कार्यक्रम में भागीदारी को महत्वपूर्ण और एक समान अनिवार्यता मिलनी चाहिए। एक समान का मतलब है सभी का समान हो, वो किसी भी डिस्ट्रिक्ट किसी भी स्टेट में हो, उनका एक समान होना चाहिए। जिससे क्या हो सकता है, जैसे राजस्थान का बंदा है वो कोई भी स्टूडेंट है वो एमपी में जाके भी कर सकता है, उसको वही मिलेगा। अब दोस्तों कोई पढ़ाई क्या होती है, जैसे हो गया कॉमन शिक्षा नीति लागू करने का बहुत बड़ा बेनिफिट क्या है कि कोई भी स्टूडेंट कहीं भी जाके पढ़ सकता है, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब क्या है दोस्तों, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का अलग है हमारे राजस्थान में, एमपी का अलग है, वहां का अलग है, सबका अलग अलग है। तो उससे बच्चा क्या आता है, कठिनाई महसूस करता है, उसको लगता है कि मेरे को तो फिर दोबारा पढ़ना पड़ेगा वही। तो ये सभी क्या होना चाहिए, एक समान होना चाहिए। उच्च माध्यमिक स्तर इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास, ग्यारहवीं बारहवीं, इस स्तर पर कई तरह की पाठ्य सहगामी गतिविधियां की जा सकती हैं। स्थानीय मुद्दों का विज्ञान और प्रौद्योगिकी के माध्यम से समाधान करना राष्ट्रीय विज्ञान मेलों की रचनात्मक खोजपरक परियोजनाओं के माध्यम से भागीदारी और साथ ही गणित और विज्ञान ओलंपियाड में भाग लेना चाहिए। उनको बच्चों, बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए कि आप देखो थोड़े दिन बाद में वो ओलंपियाड होगा, वहां पे काफी सारे बच्चे आएंगे, आपकी कॉमन टेस्ट होगा और जो वहां बेस्ट करेगा उसको सबके सामने सम्मानित किया जाएगा, सबके सामने सम्मानित किया जाएगा। तो बच्चा सोचेगा कि मैं सबसे बेहतर करूं क्योंकि मेरा वहां पहला स्थान आएगा तो लाखों बच्चे मेरे को देखेंगे और सबके सामने मेरे को सम्मानित करेंगे। तो वो अपने अंदर से जो उसकी खुशियां निकलेंगी वो उससे बेहतर करने की कोशिश करेगा कि आज मैं यहां सम्मानित हूं, कल मैं डिस्ट्रिक्ट स्तर पर सम्मानित हूंगा, फिर स्टेट लेवल पर सम्मानित होऊंगा, फिर मैं पूरे भारत में केंद्र पर सम्मानित होऊंगा, फिर विश्व पे सम्मानित होऊंगा। ऐसे उसमें भावनाएं क्या हो जाती है, जागृत हो जाती है। प्रयोग और प्रौद्योगिकी मॉड्यूल्स का लगातार आंतरिक मूल्यांकन तक कक्षा बारहवीं तक अंतिम परीक्षा के लिए होना चाहिए। सिद्धांत आधारित प्रश्न पत्र बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं में भी कुछ प्रश्न प्रयोग तकनीकी आधारित होने चाहिए। देखो सभी विज्ञान के क्वेश्चन होने चाहिए, तकनीकी के भी होने चाहिए, प्रौद्योगिकी के भी होने चाहिए, उपग्रह के भी होने चाहिए, अंतरिक्ष के भी होने चाहिए, सारे विज्ञान के मिला के उसमें क्या होने चाहिए, क्वेश्चन होने चाहिए। विद्यार्थियों को अपनी गति के हिसाब से विभिन्न विषयों को अलग-अलग समय पर परीक्षा में बैठने की सुविधा दी जाए और बाद में सभी को जोड़ दिया जाए। इससे उन्हें एक साथ सभी विषयों की परीक्षा देने के लिए बोझ के बचाया जा सकता है। दोस्तों जैसे अपनी सब्जेक्ट होते हैं, जैसे हिंदी होगी, इंग्लिश होगी, साइंस की बात करता हूँ, फिजिक्स होगी, केमिस्ट्री होगी और मैथ होगी, बायो होगी, अलग-अलग दिन परीक्षा दे के इनकी मार्कशीट क्या आती है दोस्तों, कंबाइंड रहती है। ये नहीं होता कि अलग बायो की अलग मार्कशीट आएगी, मैथ की अलग आएगी, साइंस फिजिक्स की अलग आएगी, केमिस्ट्री की अलग आएगी, हिंदी की अलग आएगी और इंग्लिश की अलग, इन सबकी कंबाइंड मार्कशीट आती है। उसमें भी ग्रेडिंग सिस्टम होना चाहिए।
ये अपनी एक छोटी सी क्लास थी मूल्यांकन की। मैंने पूरा अच्छा समझाने की कोशिश की है दोस्तों, कोशिश पूरी थी कि मैं आपको बोल के ज्यादा समझाऊं, बोल के ज्यादा समझाऊं। आज की क्लास को मैं यहीं समाप्त करता हूं। गुड नाइट, जय हिंद, जय भारत।